हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Nisha and welcome back to Nisha's passion. Friends, आज हम लोग जाएंगे Bannerghatta National Park. वहाँ पे ना jungle safari है, जू है एंड बटरफ्लाई गार्डन है। आज का वेदर देखिए क्लाउडी है, पता नहीं बारिश होगी या नहीं वहाँ पे। तो चलिए जाके देखते हैं वहाँ पे क्या-क्या देखने को मिलता है। एंड आज का जो ट्रिप है ना, हम लोग सिर्फ समायरा के लिए जा रहे हैं, क्योंकि समायरा, अ, एनिमल्स पहचानने लगी है, तो सोचा उसको एनिमल्स दिखा के लाए, तो इसलिए हम लोग जा रहे हैं jungle safari के लिए। तो ये देखिए अभी हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ा सा पार्किंग एरिया है। तो ये देखिए ये है मेन एंट्रेंस। तो यहाँ पे ना आपको एंट्री मिलेगी जू जाने के लिए एंड jungle safari के लिए। तो चलिए चल के देखते हैं अंदर क्या है। एंड दूसरे साइड में है टिकट काउंटर, वहाँ पे टिकट लेना पड़ेगा। हालांकि हम लोग ऑनलाइन टिकट परचेस कर चुके थे और अभी हम लोग जा रहे हैं jungle safari के लिए। तो पहले jungle safari कर लेते हैं, उसके बाद ही हम लोग बटरफ्लाई गार्डन एंड जू जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्राउड है, आज हॉलीडे है इसलिए इतना क्राउड है। तो अभी हम लोग जाएंगे, टिकट दिखाना पड़ रहा है पहले। तो चलिए जाके देखते हैं अंदर क्या सिस्टम है, कैसा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइन लगी हुई है, सब कुछ सिस्टमेटिक है। एंड यहाँ के अंदर वॉशरूम है, हालांकि बाहर भी वॉशरूम था। ये देखिए एसी बस सफरी के लिए वेटिंग एरिया। यहाँ पे ना अलग-अलग वेटिंग एरिया है, AC bus, non AC bus या फिर जीप सफारी के लिए। तो यहाँ पे बहुत कुछ सिस्टमेटिक है, आपको वेट करवाया जाएगा एंड फिर उसके बाद आपको ऐसे लाइन में खड़ा होना पड़ेगा। ये क्राउड है इसलिए ऐसे सब कुछ सिस्टमेटिक हो रहा है। तो इसके बाद ही आपको ऐसे बस में चढ़ाया जाएगा। तो ये देखिए ये था हमारा एसी बस। तो अभी हम लोग यहाँ पे चढ़ के जाएंगे jungle safari के लिए। तो हमारा जर्नी स्टार्ट हो चुके हैं, अभी आप देख सकते हैं। तो चलिए जाके देखते हैं वहाँ पे क्या-क्या एक्साइटिंग देखने को मिलता है। एसी बस सफरी के लिए जो चार्ज है ना, मैं आपको बता दूं, मंडे टू फ्राइडे के लिए है 650, बट अगर किसी हॉलीडे है या फिर सैटरडे संडे है तो फिर 700 पर अडल्ट पर्सन। बट चिल्ड्रन के लिए है मंडे टू फ्राइडे के लिए 450, बट सैटरडे संडे या फिर हॉलीडे के लिए है 500। तो देखिए बातें करते करते अभी हम लोग जंगल के अंदर आ चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं डियर्स है। तो कितने सारे डियर्स यहाँ पे है एंड समायरा तो डियर्स देख के बहुत ही एक्साइटेड हो गई है, वो पहचान रही है कि डियर है। तो म-, हम लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है ये फीलिंग्स। तो मैं आपको बता दूं इस जंगल का ना एक सिस्टम है, सिस्टम क्या है कि हर एनिमल्स के लिए अलग-अलग जगह है। मतलब अभी आपको डियर दिख रहा है ना, तो यहाँ पे सिर्फ आपको डियर ही मिलेंगे, कोई और एनिमल नहीं मिलेंगे। किसी और एनिमल को देखने के लिए ना आपको अलग गेट में एंट्री लेनी पड़ेगी। एक्चुअली, अ, सेपरेटेड है हर एनिमल्स के लिए जगह, तो एक गेट बंद हो जाता है तो दूसरा गेट, अ, खुल जाता है, तो इसलिए डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स हम लोग देख पाते हैं। तो चलिए अभी नेक्स्ट एनिमल देखते हैं क्या हम लोगों के लिए वेट कर रहे हैं। तो नेक्स्ट जो एनिमल है वो है एलिफेंट। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे एलिफेंट्स हैं एंड यहाँ पे ना बेबी एलिफेंट भी है, तो देख के बहुत क्यूट लग रहा है। एंड यहाँ का जो व्यू है ना वो भी बहुत बढ़िया है। एंड समायरा भी बहुत एक्साइटेड है डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स देख के, वो बहुत एक्साइटमेंट के साथ ऐसे बोल रही है कि एलिफेंट, और हमें ना ये देख के बहुत अच्छा लग रहा है। तो यहाँ का जो व्यू है ना वो भी बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे लग रहा है कि मैं बस से उतर जाऊँ और यहाँ का व्यू एंजॉय करूँ। ये जगह बहुत ही यूनिक है एंड one day trip के लिए आप यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। और अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आपको ये ज़रूर प्लान करना चाहिए अगर आप Bengaluru में हैं तो। एंड, अ, ये jungle safari ना ये एक अलग experience है, अगर आप यहाँ पे आएँगे तो समझ में आएगा। तो एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने आपको पहले कहा था ना कि एक गेट बंद हो जाता है तो दूसरी गेट खुल जाती है। तो ये देखिए दूसरा गेट भी बंद हो गया है, आप देख सकते हैं। और अब अभी हम लोग डिफरेंट जगह पे आ चुके हैं और यहाँ पे ना हम लोग देखेंगे बियर। तो ये देखिए कितने सारे बियर यहाँ पे क्यूट क्यूट से हैं, तो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए एक बियर तो यहाँ पे वॉक कर रहा है एंड दूसरा उधर से आ रहा है। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है ऐसे एनिमल्स को बहुत ही करीब से देखने का जो, अम, चांस है ना वो हमें मिल रहा है। तो बहुत ही बढ़िया जगह है ये। तो अभी हम लोग ना लायन के पास आ चुके हैं और यहाँ पे दूर से आप देख सकते हैं यहाँ पे लायनस है एंड यहाँ पे ना वो लेजी होके सो रही है। एंड तो चलिए देखते हैं। और यहाँ पे देखिए दूर से मैं एक लायन का पिक्चर ले पाई हूँ एंड यहाँ पे ना लायन उतना, अ, ज़्यादा नहीं देख पाई हूँ, ओनली वन लायन ही हमें देखने को मिला। एंड यहाँ पे देखिए टाइगर है, बस के उस साइड में है, तो मैं अच्छे से कैमरा नहीं कर पाई हूँ। ये देखिए टाइगर, इस टाइगर को देख के ना थाईलैंड ट्रिप याद आ गया। वहाँ पे ना हम लोग टाइगर के साथ फोटो खिंचवाए थे। तो टाइगर देखने के बाद बस फिर से घूम के लायन की जगह में आए हैं एंड अभी आप देख सकते हैं दो लायनेस है यहाँ पे, तो एक तो बैठी है एंड दूसरी सो रही है। I think ये दोनों फ्रेंड्स हैं ना, आप लोग क्या कहते हो?
तो पूरा jungle safari होने के बाद अभी हम लोग वापस जाएँगे और ये देखिए गेट बंद हो रहा है। तो दोनों साइड से गेट है, इस दोनों गेट को बंद करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम लोग इधर उधर कर पाएँगे। तो अभी देखिए हम लोग बाहर आ चुके हैं और बाहर का व्यू भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो आज का जो experience है वो बिल्कुल यूनिक experience है। आई होप आप लोगों ने भी बहुत एंजॉय किए हैं इस वीडियो को। एंड अभी देखिए ये है बटरफ्लाई गार्डन। अभी हम लोग बटरफ्लाई गार्डन में जाएँगे, बट बटरफ्लाई गार्डन का वीडियो मैं आपके साथ नेक्स्ट डे शेयर करूंगी क्योंकि ये वीडियो बहुत ही लेंदी हो चुका है। तो stay happy and healthy, see you again in the next video. Bye bye.